नमस्कार, न्यूज फ्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताजा खबर की ओर। आज के दौर में बच्चों की परवरिश पर ध्यान नहीं रखा जाता है और यह बच्चे मोबाइल में खोए हुए रहते हैं और तरह तरह की मांग अपने घर वालों से करते रहते हैं और बच्चों में चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा हो गया है और आने वाले दिनों में बच्चों में आंखों की बीमारी सबसे ज़्यादा आने वाली है। इसलिए इस दौर में अपने बच्चों को सुधारने के लिए उनकी मांगों पर गौर नहीं करें, उन्हें कार नहीं, उन्हें अच्छे संस्कारों की ज़रूरत है। यह विचार गोटन के संत निर्मलदास महाराज ने चितानी गांव में शारण फार्म हाउस पर एक धार्मिक आयोजन में कहे। उन्होंने कहा कि मोबाइल सिर्फ बात करने के लिए अच्छा है, लेकिन मोबाइल का चल चालन अच्छा नहीं है। यह आने वाले पीढ़ी को बर्बाद करके रख देगा। जरूरत के हिसाब से अगर आप काम में लोगे तो निश्चित रूप से सही रहेगा। इसी कड़ी में सोयला के महंत माधवदास महाराज ने भी आज की युवा पीढ़ी को अच्छे संस्कारों से सुसज्जित करने की बात करते हुए कहा कि बच्चों की पहले स्कूल घर होता है और उसके बाद स्कूल का गुरु होता है, इसलिए शुरुआत में ही बच्चों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। इसी प्रकार इन दोनों संत महात्माओं ने शिक्षा पर जोर देते हुए और नशे के बारे में बताते हुए कहा कि नशा चाहे कोई भी हो, यह शरीर का नाश करता है और उस घर को भी बर्बाद करता है। हमें नशे से दूर रखने के प्रयास करने चाहिए। इस मौके पर सामूहिक भोज का भी आयोजन रखा गया। इस अवसर पर चंदाराम शारण, हरिराम मुंडेल, बलदेव राम भालिया, रामकिशोर मुंडेल, पीराराम, गीधाराम, पद्माराम, डावला हनुमान। इस मौके पर सामूहिक भोज का भी आयोजन रखा गया। इस अवसर पर चंदाराम सारन, हरिराम मुंडेल, बलदेव राम भालिया, रामकिशोर मुंडेल, सुखराम भादु, रामायण विकास विक्रम सहित काफी गांव के श्रद्धालु उपस्थित थे।